हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे Class 12 Biology में chapter number 8 Human Health and Disease का पार्ट थर्ड। अगर अभी तक आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा हो तो आप इस कार्ड पर क्लिक करके उसे विजिट कर सकते हैं। आज के वीडियो में अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और दो नेक्स्ट हेडिंग लेते हैं, एक तो होगी AIDS और एक क्या होगा Cancer. ठीक है, तो एक एक करके दोनों को अच्छे से स्टडी करते हैं, दोनों ही आपके बड़े क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो सबसे पहले अपन लेते हैं AIDS के बारे में। तो देखो, सबसे पहली चीज जो अपन को याद रखनी है वो यह है इसकी फुल फॉर्म। तो AIDS क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। और फिर अपन को समझना है कि इस फुल फॉर्म की मीनिंग क्या है। तो देखो, एक्वायर्ड का मतलब होता है कि ये कॉन्जेनाइटल नहीं होता, मतलब बर्थ के साथ नहीं आता। हालांकि मां से बच्चे में फैल सकता है, लेकिन जेनेटिक डिजीज नहीं है, एक्वायर की गई डिजीज है। ठीक है, इम्यूनो डेफिशिएंसी का क्या मतलब है कि इस वाली बीमारी में क्या होगा, जो इम्यून सिस्टम होगा वो डेफिशिएंट हो जाएगा। ठीक है, एकदम खत्म भी हो सकता है, जिससे कोई भी और बीमारी अपन को बड़े आसानी से लग सकती है, जो कि आम केस में अपन को नहीं लगती थी। और सिंड्रोम क्यों कहते हैं? क्योंकि ग्रुप ऑफ सिम्टम्स आते हैं। तो यही वजह है कि AIDS का नाम क्या पड़ा है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। अब सबसे पहले अपन को चीज याद रखनी है कि फर्स्ट पेशेंट कहां पर देखा गया था, तो वो रिपोर्ट किया गया था 1981 में। ठीक है, उसके बाद अपन को याद रखना है कि पैथोजन कौन सा है इसका। तो इसका पैथोजन है एचआईवी, जिसकी फुल फॉर्म होती है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। और बुक में लिखा हुआ है ये एक तरह का रेट्रोवायरस है। रेट्रोवायरस कौन से होते हैं? जिनके अंदर आरएनए क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल होता है, और वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से क्या बनाकर, डीएनए बनाकर अपना पैथोजेनिक साइकिल चलाते हैं। ऐसे वायरस को क्या कहते हैं? रेट्रोवायरस। और एचआईवी भी एक क्या है, रेट्रोवायरस है। फिर नेक्स्ट जो अपन को स्टडी करना है वो है इसका स्ट्रक्चर। तो अच्छे से समझते हैं। देखो देखो एक वायरस के स्ट्रक्चर में आप सबको शायद पता होगा कि एक वायरस के स्ट्रक्चर में एक जेनेटिक मटेरियल होता है और एक उसकी कवरिंग होती है। इसके अलावा वायरस में कुछ नहीं होता। यहां पर भी कुछ ऐसा ही है। देखो सबसे अंदर इसका जेनेटिक मटेरियल है, दो ग्रीन कलर के देखो आइडेंटिकल सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होते हैं। तो एक तो याद रखना है कि इसमें आरएनए है, कितने आरएनए होते हैं? दो होते हैं। कैसे होते हैं? सिंगल स्ट्रैंडेड और एक दूसरे के एकदम सिमिलर होते हैं। तो दो identical single stranded RNA genetic material के तौर पर होते हैं। उसके साथ देखो ब्लू कलर के डॉट भी दिख रहे हैं, तो वो आरएनए के साथ में एक एंजाइम भी साथ में रखते हैं, उस एंजाइम को कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। देखो जनरली क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनता है, इसे कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। और आरएनए से डीएनए बनने को क्या कहेंगे? उल्टा हुआ ट्रांसक्रिप्शन का, इसे कहेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और जो एंजाइम ये करवाएगा उसे कहेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज।
तो यहां पर अंदर की तरफ क्या होता है, सबसे कोर में क्या होगा, दो आइडेंटिकल सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होते हैं, उनके साथ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है। उसके बाद उसके ऊपर क्या होगी, प्रोटीन की कवरिंग होगी। तो प्रोटीन की दो कवरिंग होती है, एक ये रेड कलर वाली और एक ये देखो ब्लैक कलर वाली। जो अंदर की है रेड कलर वाली वो है पी ट्वेंटी फोर और जो बाहर की ब्लैक कलर की है वो क्या कहलाएगी, पी वन सेवन। नेक्स्ट, इसके चारों तरफ और भी एक लिपिड की बाई लेयर होती है, जो ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर से शो कर रखी है वो क्या है, लिपिड बाई लेयर। और उन लिपिड बाई लेयर में देखो ये जो स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ग्लाइकोलिपिड के, ग्लाइकोप्रोटीन के सॉरी कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं। अब ये ग्लाइकोप्रोटीन के स्ट्रक्चर भी दो है, देखो नीचे की तरफ जो है वो है जी पी फोर्टी वन और ऊपर की तरफ जो है वो जी पी वन ट्वेंटी। और ये जो पूरा स्ट्रक्चर है जो प्रोटीन के बाहर है उसे क्या कहेंगे, एनवेलोप, ठीक है। और जो प्रोटीन की कवरिंग थी वो क्या कहलाएगी, कैप्सिड। तो अपन AIDS के जो स्ट्रक्चर है, वायरस का स्ट्रक्चर है, उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है जिसमें सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होते हैं, कितने, दो, उसके साथ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है। उसके बाद होती है कैप्सिड जो कि एक प्रोटीन की कवरिंग है, दो कवरिंग होती है पी ट्वेंटी फोर और पी वन सेवन। उसके बाद होता है एनवलप। एनवलप किसका बना होता है, लिपिड बाई लेयर का, और उसमें बीच बीच में क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं जो दो होते हैं जी पी फोर्टी वन और जी पी वन ट्वेंटी, ठीक है। तो ये अपना किसका है, AIDS का स्ट्रक्चर। इसको डिटेल में अपन को थ्योरी में नहीं लिखना है, अपन को सिर्फ डायग्राम से अच्छे से समझना है। नेक्स्ट है मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ये बीमारी फैलती कैसे है। तो sexual contact with infected person, ये एक तरह की एसटीआई या एसटीडी है, जिस मतलब सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है जो इन्फेक्टेड पर्सन के सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से फैलती है। दूसरा है by transfusion of contaminated blood and blood products. अगर किसी ब्लड और या ब्लड के प्रोडक्ट में, जैसे कि मान लो कोई भी ब्लड का प्लाज्मा या फिर मान लो कि कोई भी ब्लड सेल्स या कुछ भी अगर किसी पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर कर रहे हैं और डोनर जो है वो एक इन्फेक्टेड है एचआईवी से, तो वो रिसीवर में भी बीमारी ट्रांसफर कर सकता है। तो पहला है सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से, दूसरा है transfusion, transfusion of contaminated blood and blood samples, तीसरा है बाय शेयरिंग नीडल्स। देखो अगर मान लो किसी पर्सन को एचआईवी हो रखी है और उसने किसी नीडल का इस्तेमाल किया है और वही नीडल कोई हेल्दी पर्सन भी इस्तेमाल करे तो उसमें भी वो वायरस को ट्रांसफर कर सकता है। अब नीडल जनरली कहाँ कहाँ यूज की जाती है, तो एक तो नॉर्मल मेडिसिन इंजेक्शन जो होते हैं जब किसी पेशेंट को लगाए जाते हैं उसके बाद उसी इंजेक्शन से अगर किसी और को लगा दे तो बीमारी फैल सकती है अगर पहले वाले पर्सन को एचआईवी हो रखा हो तो, ठीक है। आजकल अपन यूज एंड थ्रो क्या करते हैं, इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं। पहले किसी जमाने में स्टील के इंजेक्शन इस्तेमाल किए जाते थे जिसे बार-बार रीयूज किया जाता था, हालांकि पहले उसे स्टेरिलाइज किया जाता था लेकिन कभी-कभी प्रॉब्लम हो सकती थी, इसलिए आजकल क्या करते हैं, वन टाइम यूज वाले इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा, इंजेक्शन या नीडल का इस्तेमाल कहाँ करेंगे, तो जो ड्रग एब्यूजर्स होते हैं वो क्या करते हैं, ड्रग लेने के लिए इंट्रावीनस मतलब वेन, वेन जो होती है उसके अंदर ड्रग को इंजेक्ट करते हैं। मान लो एक पर्सन ने इंजेक्ट किया, वो नशे में होते हैं, उनको कुछ पता तो होता नहीं, उसी इंजेक्शन का इस्तेमाल किसी दूसरे ने कर लिया। मान लो पहला वाला पर्सन जो है एच आई वी पेशेंट है तो दूसरे में भी फैल सकती है। फोर्थ है transfer from infected mother to baby. Mother से बेबी में भी जा सकती है दो तरीके से, पहली प्लेसेंटा के थ्रू और दूसरी जब मदर बाद में बच्चे को मिल्क से नरिश करे तो उससे भी ट्रांसफर हो सकती है। तो ये है मोड ऑफ ट्रांसमिशन। और इन सब में एक कॉमन चीज है कि जो ट्रांसफर हो रहा है वो किससे हो रहा है, बॉडी फ्लूइड के थ्रू हो रहा है, चाहे वो सेक्सुअल कॉन्टेक्ट में हो, चाहे ब्लड में हो, चाहे नीडल्स में हो, चाहे यहाँ पर है, ठीक है। तो बॉडी फ्लूइड के थ्रू ये ट्रांसफर हो सकता है। नेक्स्ट है मिथ। मिथ का मतलब कौन कौन सी चीजों से AIDS ट्रांसफर नहीं होता, और आम लोग समझ लेते हैं कि इन तरीकों से भी AIDS का ट्रांसफर हो सकता है और यही वजह है कि वो लोग एचआईवी पेशेंट से दूर रहते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। तो क्या किन किन चीजों से AIDS नहीं फैलता वो भी समझ लेते हैं। पहला है बाय नॉर्मल सोशल कॉन्टैक्ट। ऐसा कोई भी सोशल कॉन्टैक्ट, हाथ मिलाना, गले लगना, जिसमें बॉडी फ्लूइड एक्सचेंज ना हो, उससे AIDS नहीं फैलता। दूसरा, लिविंग टुगेदर और ईटिंग टुगेदर। अगर अपन एक एचआईवी पेशेंट के साथ रूम शेयर कर रहे हैं, उसके साथ रोज रह रहे हैं, उसके साथ खाना वाना खा रहे हैं, तो इससे भी AIDS नहीं फैलता। By sneezing, coughing of infected person. कुछ लोग सोचते हैं कि अगर उनके साथ रहेंगे तो जब वो खांसेंगे, छींकेंगे तो उनके ड्रॉपलेट से अपन को एचआईवी इन्फेक्शन हो सकता है। नहीं, ऐसा भी नहीं हो सकता। फोर्थ है बाय मॉस्किटो बाइट। ये बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन है। लोग सोचते हैं मॉस्किटो जो है ब्लड सक करेगा, फिर वो जब किसी और को मतलब काटेगा तो उस समय वो एचआईवी वायरस ट्रांसफर कर सकता है। नहीं, ऐसा भी नहीं। तो ये चार ऐसे तरीके हैं जिनसे AIDS नहीं फैलता। और बुक में लिखा हुआ है कि so HIV infected person are not isolate from family और सोसाइटी। उसे फैमिली या सोसाइटी से अलग नहीं करना चाहिए, क्योंकि आम जिंदगी में अपन ये ही चीजें उसके साथ शेयर कर सकते हैं, ठीक है, और उनसे AIDS नहीं फैलने वाला, ठीक है। तो पहले आप ये अच्छे से नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और लेते हैं रेप्लिकेशन ऑफ वायरस, मतलब वायरस का पैथोजेनिक साइकिल कैसे चलता है। तो एकदम सिंपल सा है, देखो ये रेट्रोवायरस किसी भी मोड से जब अपनी बॉडी के अंदर आ जाता है तो वो अपनी सेल के साथ में क्या हो सकता है, अटैच हो सकता है। जनरली ये उन सेल पे अटैच होता है जहां पर सी डी फोर रिसेप्टर्स होते हैं, जैसे कि मैक्रोफेज, टी लिम्फोसाइट, उन पर। फिर एक बार ये जब सेल पे अटैच हो जाएगा तो ये अपना जेनेटिक मटेरियल सेल के अंदर ड्रॉप कर देगा। ये जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, आरएनए होता है। वायरस क्या करेगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन का इस्तेमाल करके क्या बनाएगा, वायरल डीएनए बनाएगा। और ये वायरल डीएनए क्या होगा, होस्ट के जीनोम के साथ में फ्यूज हो जाएगा।
अब जब होस्ट अपने डीएनए का रेप्लिकेशन करता है तो वायरल डीएनए भी क्या कर सकता है, रेप्लिकेट कर सकता है। फिर ये होस्ट की सेल का इस्तेमाल करता है खुद के लिए प्रोडक्शन के लिए, मतलब होस्ट की सेल से क्या करेगा, खुद के लिए जेनेटिक मटेरियल बनवाएगा, खुद के लिए प्रोटीन बनवाएगा, खुद के लिए एनवेलप बनवाएगा और नए वायरल पार्टिकल्स बनाएगा। फिर ये वायरल पार्टिकल बाहर आ जाएंगे इस सेल से और फिर दूसरी सेल को क्या करेंगे, इन्फेक्ट करेंगे। इस तरीके से इसका पैथोजेनिक साइकिल चलता है। तो क्या लिखा हुआ है, after getting into the body it will enter into macrophage और हेल्पर टी लिम्फोसाइट, दोनों के पास क्या होते हैं, सी डी फोर रिसेप्टर्स होते हैं। वहाँ रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन परफॉर्म करके वायरल डीएनए बनाएगा, फिर होस्ट जीनोम के साथ ऐड हो जाएगा और फिर infected cell produce new viral particle like HIV factory. मतलब अब ये सेल किसकी तरह बिहेव करेगी, एक फैक्ट्री की तरह, और प्रोड्यूस करेगी क्या, वायरस प्रोड्यूस करेगी। Release viral particle infect other cell, this ये साइकिल जो है बार बार रिपीट होता ही जाएगा, होता ही जाएगा, जिससे टी एच सेल जो हेल्पर टी सेल है और मैक्रोफेजेज के नंबर घटने लगते हैं। अब ऐसा होता जाएगा तो पर्सन का इम्यून सिस्टम तो क्या हो जाएगा, एकदम ही वीक हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, इम्यून, इम्यूनिटी बनाने वाली सेल है। और यही वजह है कि अब इस पर्सन को कोई भी ऐसा पैथोजन भी बीमार कर सकता है जो जनरल केस में कभी बीमारी नहीं फैलाता था, ठीक है। तो ये रेप्लिकेशन ऑफ वायरस है, इस डायग्राम को आप अच्छे से प्रिपेयर करें, ठीक है। नेक्स्ट है सिम्टम्स। तो देखो, there is always a time lag between infection and appearance of AIDS symptoms. मतलब AIDS के सिम्टम्स आने और AIDS का जब एक्चुअल में इन्फेक्शन हुआ था तो उसके बीच में एक टाइम पीरियड होता है। ये टाइम पीरियड वेरी करता है, पाँच से दस साल तक का भी हो सकता है और कुछ मंथ का भी हो सकता है। इनिशियल सिम्टम्स, इनिशियल सिम्टम्स से भी पहले का एक टाइम पीरियड होगा जब कोई सिम्टम्स नहीं होंगे। फिर स्टार्टिंग में क्या सिम्टम्स आते हैं, फीवर होते हैं, कफ होता है, डायरिया होता है, एकदम सडनली बहुत ज़्यादा वेट लॉस हो जाता है। और जब पूरी तरीके से AIDS होगा तो person start suffering from infection that could have been otherwise overcome. इसका क्या मतलब है, उन चीज़ों से भी वो इन्फेक्शन ले लेगा, उन बीमारियों से भी वो मतलब बीमार हो जाएगा जिनसे जनरली इन्फेक्शन नहीं होता, क्योंकि अपनी बॉडी का इम्यून सिस्टम उन्हें काउंटर करता है, जैसे कि माइकोबैक्टीरियम, कुछ वायरस, फंगस, टॉक्सोप्लाज्मा, ये ऐसे हैं जिन्हें जनरली अपन इनसे इन्फेक्टेड नहीं होते, उनसे भी इन्फेक्शन हो जाएगा क्योंकि बॉडी का इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, वीक। डायग्नोसिस कैसे करते हैं, तो डायग्नोसिस करते हैं एलिसा टेस्ट से। इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है अपन को, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। ये basically antigen antibody based test होता है, ठीक है, और जिससे क्या किया जाता है, एंटीजन की प्रेजेंस को डिटेक्ट किया जाता है और फिर अपन को पता किया जाता है कि भाई AIDS है या नहीं है, ठीक है। तो एलिसा टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं AIDS में, जो कि क्या है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है। ट्रीटमेंट क्या होगा, तो देखो वैसे AIDS का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, प्रिवेंशन ही सबसे अच्छा तरीका है, लेकिन एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और NCERT लिखती है पार्शियली इफेक्टिव होती है, ये पर्सन को ठीक नहीं करती, बस उसकी लाइफ को थोड़ा लंबा कर देती है, लेकिन वो मरेगा, मतलब जल्दी मर जाएगा, ठीक है। तो वो एकदम क्योर नहीं कर रही, उसकी थोड़े दिन उसकी लाइफ को क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रिवेंशन। तो देखो prevention is better than cure, और ये एचआईवी के लिए और अच्छे से एप्लीकेबल होता है। HIV infection often spread due to conscious behaviour pattern, it is not something that happen accidentally. इस लाइन को अच्छे से समझना, इसका क्या मतलब है, जैसे मान लो कि मुझे मलेरिया होता है, तो मुझे थोड़ी पता था कि मलेरिया इस काम से हो जाएगा, मतलब कोई भी मॉस्किटो हो सकता है, हो सकता है कि उसमें प्लाज्मोडियम हो या ना हो, तो मतलब जनरली मलेरिया या कोई और बीमारी एक्सीडेंटली होती है। लेकिन एचआईवी इन्फेक्शन जनरली कैसे होता है, कॉन्शियस बिहेवियर पैटर्न से पता चलता है। क्यों होता है, देखो अगर किसी पर्सन के मल्टीपल सेक्स पार्टनर है, या फिर वो अनसेफ सेक्स कर रहा है, या फिर मान लो कि वो जो है अपने क्या कहते हैं कॉन्डम्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रहा, या फिर मान लो कि वो इन्फेक्टेड नीडल का इस्तेमाल कर रहा है, तो ये सब उनको पता है कि अगर इस तरीके का इस्तेमाल करेंगे, ड्रग्स का इस्तेमाल कर रहा है, तो उसे पता है कि इनसे AIDS हो सकता है, फिर भी वो इस्तेमाल करता है। मतलब ये एक कॉन्शियस बिहेवियर पैटर्न है जिसमें अपन को पता होता है, ये एक्सीडेंटली नहीं होता। हालांकि दो एक्सेप्शन है इसके, जैसे ब्लड ट्रांसफ्यूजन, किसी को ब्लड चढ़ाया गया और उस बेचारे को पता ही नहीं कि ये इन्फेक्टेड ब्लड था, या फिर मदर से न्यू बॉर्न में जाना। बाकी जो भी मोड है एचआईवी होने के, वो सब कॉन्शियस बिहेवियर है। नाको करके एक एजेंसी होती है, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, जो लोगों में क्या करती है, ये इंफॉर्मेशन फैलाती है, मतलब उसके टूवर्ड्स में एजुकेशन स्प्रेड करती है, ताकि लोग क्या AIDS के बारे में पता कर सके और उससे बच सके। नाको और कुछ अदर एनजीओ, एनजीओ आप जानते हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, तो वो भी क्या करती है, एजुकेट करती है और अवेयरनेस फैलाती है। इसके अलावा जिन जिन चीज़ों से AIDS स्प्रेड होता है उन उन चीज़ों से बचा जा सकता है, जैसे सेफ सेक्स करना, स्टेरिलाइज नीडल का इस्तेमाल करना, ड्रग एब्यूज से दूर रहना, ठीक है। तो ये सब प्रिवेंशन के तरीके हैं किसके, AIDS के, ठीक है। नेक्स्ट जो आज का अपना टॉपिक है वो है Cancer. तो सबसे पहले इसको समझने से पहले कुछ और चीज समझते हैं। In our body cell growth differentiation is highly control and regulated. इसका मतलब है कि जो सेल ग्रोथ होती है वो ऐसे रैंडमली नहीं होती, जब रिक्वायर्ड होगी तभी होगी, उसे रेगुलेट किया जाता है। In cancer cells There is a breakdown in these mechanism. जब Cancer होता है किसी जगह पर तो ये रेगुलेशन नहीं रहता या ये रेगुलेशन गड़बड़ा जाता है, तब Cancer होता है। दूसरी चीज, नॉर्मल सेल जो होती है वो कॉन्टैक्ट इनिबिशन शो करती है। इसका मतलब जब तक एक सेल किसी और सेल के टच में वो डिवाइड नहीं करती, ग्रो नहीं करती, मतलब ऐसे करने से क्या होगा, मतलब कि अननेसेसरी सेल डिवीजन और सेल ग्रोथ से बचा जा सकता है। तो जनरली क्या होती है, एक सेल तभी डिवाइड करती है जब वो किसी आसपास की सेल के कांटेक्ट में नहीं है। इसका मतलब आसपास सेल नहीं है तो ग्रो करके डिवाइड करके वहां तक सेल बना दी जाती है। अगर हर तरफ उसके टच में कोई सेल है तो वो कॉन्टैक्ट इनिबिशन की वजह से अननेसेसरली ग्रोथ शो नहीं करती। लेकिन Cancer के केस में सेल जो होती है ये कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी खो देती है और वो अननेसेसरली डिवाइड करती है और डिवाइड करके वहां सेल का एक मास क्रिएट हो जाता है जिसे अपन ट्यूमर कह सकते हैं। तो नॉर्मल सेल जो होती है शो करती है क्या, contact inhibition. By this a cell inhibited uncontrolled growth when it is in contact with other cell. Cancerous cell जो होती है वो कॉन्टैक्ट इनिबिशन की प्रॉपर्टी खो देती है। As a result cancerous cell just continue to divide and form a mass of cell, जिसे क्या कहते हैं, ट्यूमर। अब ये ट्यूमर जो होते हैं दो तरह के होते हैं, एक बिनाइन ट्यूमर और एक मैलिग्नेटेड ट्यूमर। पहले देखते हैं बिनाइन ट्यूमर क्या होता है। ये जो ट्यूमर होता है ये जिस जगह बनता है उसी जगह पर रहता है, इस जगह से कहीं और ट्रांसफर नहीं होता, आसपास के टिश्यू को खराब नहीं करता, ठीक है। इसकी ग्रोथ भी बहुत स्लो होती है और ये मेटास्टेसिस शो नहीं करता। मेटास्टेसिस क्या है अभी अपन समझेंगे, वो शो नहीं करेगा। और ये लिटिल डैमेज से बहुत कम डैमेज करेगा, मतलब ये फैटल नहीं है, ठीक है। और इसे अपन ट्रू Cancer मानेंगे भी नहीं। ट्रू Cancer कौन सा होगा, मैलिग्नेटेड वाला। उसमें देखते हैं उसमें क्या होता है। पहला, it is a mass of, इसके केस में मैलिग्नेटेड ट्यूमर के केस में जो ट्यूमर बनता है वो क्या होता है, mass of proliferating cells called neoplastic और ट्यूमर सेल्स। मतलब यहां पर बहुत सारी सेल का एक क्लस्टर बनता है जिसे नियोप्लास्टिक सेल या ट्यूमर सेल कहते हैं। अब इस सेल में और इस ट्यूमर की सेल में क्या फर्क है? पहला, ये रैपिडली ग्रो करती है, ये इन्वेजिव होती है, मतलब साइड के सराउंडिंग टिश्यू को भी डैमेज कर सकती है और मेटास्टेटिक शो कर सकती है, मेटास्टेसिस शो करती है। पहले अपन समझते हैं ये मेटास्टेसिस क्या होता है। देखो, मैलिग्नेटेड ट्यूमर की जो सेल होती है वो वहां से निकलकर ब्लड में मिक्स हो जाती है, मतलब कुछ सेल निकल के ब्लड में मिक्स हो गई और ब्लड के साथ ट्रेवल करते किसी और ऑर्गन में चली जाती है और वहां पर ट्यूमर बना देती है। इसे कहते हैं मेटास्टेसिस। और ये बहुत प्रॉब्लम है। ट्यूमर मान लो किसी एक पर्टिकुलर जगह है, वहां से कुछ सेल निकल के किसी भी वाइटल ऑर्गन में जा सकती है और वहां पर भी ट्यूमर बना सकती है। तो ये हुआ ट्रू Cancer. तो मैलिग्नेटेड ट्यूमर की सेल जो होती है मेटास्टेसिस शो करती है, ये नहीं करती।
एक और पॉइंट है कि मैलिग्नेटेड ट्यूमर की सेल जो होती है बहुत तेजी से ग्रो करती है, डिवाइड करती है, तो जो बाकी की सेल होती है, नॉर्मल सेल होती है, उनके रिसोर्सेज, उनके न्यूट्रिशन को वो इस्तेमाल करती है ज़्यादा कैपेसिटी से। इसका मतलब नॉर्मल सेल क्या हो सकती है, भूखी मर सकती है, स्टारवेशन हो सकता है उन सेल में, जिनसे उनकी डेथ भी हो सकती है और अपनी बॉडी वीक भी फील कर सकती है, ठीक है। Cell of malignanted tumour slugged from original position reach other side by blood and start new tumour, इसे अपन क्या कहते हैं, मेटास्टेसिस। और NCERT लिखती है मोस्ट फियर्ड प्रॉपर्टी है मैलिग्नेटेड ट्यूमर की, ये कौन सी, मेटास्टेसिस, ये भी अच्छे से याद रखें। नेक्स्ट है Cancer होता किनसे है, तो जिन चीजों से Cancer होता है उन्हें अपन कहते हैं कार्सिनोजन्स। क्या कहते हैं, कार्सिनोजन। जन का मतलब क्या होता है, प्रोड्यूस करना। Cancer प्रोड्यूसिंग जो भी सब्सटेंस है या एजेंट है उनको कहेंगे कार्सिनोजन्स। और ये तीन तरीके के हो सकते हैं। पहला है रेडिएशंस। रेडिएशंस जो होती है वो Cancer क्रिएट करवा सकती है, सेल में अब नॉर्मल ग्रोथ करवा सकती है। रेडिएशन दो तरह की होती है, आयोनाइजिंग जिसका एग्जांपल है UV radiation, non ionizing x-ray और गामा रेज। फिर है केमिकल्स। कुछ सर्टेन केमिकल्स भी क्या करा सकते हैं, Cancer करवा सकते हैं, जैसे तंबाकू जो है वो लंग Cancer करवा सकता है, माउथ Cancer करवा सकता है। ऑन्कोजेनिक वायरस, कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो भी Cancer को कॉज करवा सकते हैं, उनमें वायरल ऑन्कोजीन होती है। ऑन्कोजीन ऐसी जीन को कहते हैं जो ट्यूमर बनाने में हेल्प करती है। अपनी बॉडी में भी ऐसी जीन होती है लेकिन जनरली वो सप्रेस रहती है। अगर किसी भी कारण से वो एक्टिवेट हो जाए तो भी Cancer हो सकता है। जनरली देखा होगा बहुत सारे पर्सन ना तो कोई मतलब रेडिएशन या फिर ना कोई केमिकल कुछ भी ऐसा इस्तेमाल भी नहीं किया है उन्होंने, और ना ही उनमें कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ, फिर भी उनमें Cancer हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनका जो है, उनकी जो ऑन्कोजीन थी उसमें म्यूटेशन हो गया होगा या कुछ चीज़ हो गई होगी जिसकी वजह से उनकी नॉर्मल जो जीन थी ऑन्कोजीन, जो जनरली प्रोटो ऑन्कोजीन कहलाती है, सप्रेस रहती है, वो एक्टिवेट हो जाती है और Cancer क्रिएट हो जाता है। तो ऑन्कोजेनिक वायरस में खुद का ऑन्कोजीन होती है जो क्या करवा सकती है, Cancer करवा सकती है। इसके अलावा देखो मैंने अभी बताया सेवरल जीन होती है, जैसे सेलुलर ऑन्कोजीन, प्रोटो ऑन्कोजीन, वो अगर एक्टिवेट हो जाए किसी भी तरीके से तो भी क्या करवा सकती है, Cancer प्रोड्यूस करवा सकती है। तो एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन देखते हैं कि इसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं और ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और लेते हैं कि Cancer का डिटेक्शन और डायग्नोसिस कैसे किया जाता है। तो तीन मेथड अपन को करने हैं, बायोप्सी, रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन और एंटीबॉडी डिटेक्शन।
सबसे पहले लेते हैं बायोप्सी, जिसे NCERT में लिखा हुआ है, यह हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी है। अब इसमें क्या किया जाएगा, सस्पेक्टेड टिश्यू जहां पर अपन को डाउट है कि वहां Cancer हो सकता है, उस टिश्यू की क्या ली जाएगी, उसको एक थिन स्लाइस बनाया जाएगा और उसे स्टैन किया जाएगा और उसे माइक्रोस्कोप के नीचे देखा जाता है और उसका कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स नोट करते हैं। देखो कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स जो होता है उससे पता चल सकता है कि सेल अबनॉर्मली ग्रो कर रही है या नहीं। अगर कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स एक से ज्यादा है, ऐसे केस में वो डिनोट कर रहा है कि वहां पर Cancer हो सकता है। तो पहला जो तरीका है वो बायोप्सी होता है। A piece of suspected tissue cut into thin section is stained and examined under microscope. They find karyoplasmic index. If it is more than 1 then it denotes कि Cancer है। सेकंड है रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन, जहां रेडिएशन का इस्तेमाल होगी, जैसे कि एक्सरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। सीटी स्कैन जिसकी फुल फॉर्म होती है कंप्यूटेटेड टोमोग्राफी, बेसिकली इसमें भी एक्सरे का ही इस्तेमाल करते हैं। और इसमें क्या करते हैं कि बहुत सारी इंटरनल ऑर्गन की बहुत सारी इमेज, मतलब ऐसे सेक्शन में इमेज बना बना के उसकी एक थ्री डायमेंशन इमेज बनाते हैं। आपने देखा होगा अगर सीटी स्कैन की एक मशीन देखी होगी तो उसमें एक टनल जैसा होता है, उसमें पेशेंट को लिटाया जाता है और उसमें जो सर्कल होता है उस सर्कल में ऐसे पूरा एक्सरे की एक रिंग आती है और उससे क्या होगा, इंटरनल सेक्शन बनाकर उसकी एक इमेज ली जाएगी। फिर उस पेशेंट के बेड को थोड़ा सा आगे खिसकाया जाता है, फिर वापस ऐसे होगा, फिर वापस ऐसे होगा और ऐसे करके बहुत सारी इमेज, फिर उससे एक थ्री डी इमेज बनाते हैं। और ये जो है, जो भी यहाँ से जो रिसीव होगा वो कंप्यूटर में जाके कंप्यूटर उसे एनालिसिस करता है, इसलिए इसे कंप्यूटेटेड टोमोग्राफी कहते हैं। तो सीटी स्कैन में एक्सरे का इस्तेमाल किया जाता है three D image of internal organ के लिए। एक होती है एमआरआई। अब सीटी स्कैन में क्या नुकसान है कि उसमें एक्सरे का इस्तेमाल होता है और एक्सरे खुद भी क्या कर सकता है, Cancer कॉजिंग एजेंट की तरह हो सकता है, इसलिए एमआरआई और अच्छी चॉइस होती है। मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग, इसमें स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया जाता है और नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन का इस्तेमाल होता है। और ये जो जहां जहां पर भी लिविंग टिश्यू है, मतलब जहां पर वाटर है, वहां पर ये और अच्छे से काम करेगा, ठीक है। वहां से डिटेक्शन और अच्छे से होता है, उसका फ्लो मेजर कर सकते हैं, वहां के इंटरनल स्ट्रक्चर से अच्छे से इमेज क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एंटीबॉडी डिटेक्शन। देखो मान लो कि अपन क्या करते हैं कि Cancer का जो एंटीजन है उसके लिए एंटीबॉडी प्रिपेयर करते हैं, जैसे मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, फिर उस पर्सन के ब्लड में मोनोक्लोनल एंटीबॉडी डाल देते हैं। अब एंटीबॉडी तो कहाँ जाकर चिपकेगी, जहां एंटीजन होगा, तो वो ब्लड के साथ फ्लोट करती रहेगी और अगर किसी जगह पर जाकर वो अटैच हो रही है, इसका मतलब वहां पर Cancer के एंटीजन है और वहां चिपक रही है, जिस जगह चिपक रही है वहां पर Cancer है। तो इस तरीके से डिटेक्ट किया जाता है, जिसे एंटीबॉडी डिटेक्शन कहते हैं। तो बायोप्सी, रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन और एंटीबॉडी डिटेक्शन, ये तीन तरीके हो सकते हैं किसके, डिटेक्शन और डायग्नोसिस के। नेक्स्ट अपन लेते हैं ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट में पहला तरीका है सर्जरी।
दूसरा तरीका रेडियोथेरेपी, जहां पर रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है। पहले पता किया जाता है कि कहां पर है ट्यूमर, फिर वहां रेडिएशन से क्या किया जाता है, उस स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की जाती है। कीमोथेरेपी केमिकल्स भी दिए जाते हैं और ये केमिकल बहुत हार्मफुल भी होते हैं, बॉडी को बहुत वीक कर देते हैं। आपने देखा होगा जिनका Cancer ट्रीटमेंट चलता है उनके हेयर लॉस हो जाते हैं, सब आईब्रो वगैरह सब गिर जाती है, बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं। हालांकि अगर वो पर्सन अच्छे से क्योर हो जाए तो जब ये कीमोथेरेपी बंद हो जाएगी तो वो वापस सारे ऑर्गन और सारे हेयर लॉस जो है वो रिवर्स हो जाएगा। एक है इम्यूनोथेरेपी। अभी अपन ने देखा मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का इस्तेमाल करेंगे डिटेक्शन के लिए, तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के साथ में मेडिसिन का भी अटैचमेंट कर सकते हैं, तो जहां मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जाकर जुड़ेगी वहां पर वो मेडिसिन काम भी कर सकती है। दूसरा अपनी बुक में दे रखा है कि अल्फा इंटरफेरोन का इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर जो ट्यूमर सेल होती है वो अपने इम्यून सिस्टम से बच जाती है। अगर अल्फा इंटरफेरोन का इस्तेमाल किया जाएगा तो ये अपने इम्यून सिस्टम को इन्हेंस करेगी, जिससे उन ट्यूमर सेल को क्या किया जा सकता है, डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। ठीक है, तो ये था अपने Cancer के बारे में। तो आज के वीडियो में अपन ने दो टॉपिक की अच्छे से स्टडी की, एक AIDS और एक Cancer. दोनों को आप अपने बोर्ड एग्जामिनेशन के हिसाब से, थ्योरी के क्वेश्चन के हिसाब से भी अच्छे से तैयार कर सकते हैं। मिलते हैं चैप्टर के सबसे लास्ट वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.